रविवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस हाइवे के सोहना दौसा खंड का उद्गाटन किया इस बात को अभी 24 घंडे भी नहीं बीते कि यहां एक दुरगटना हो गई दरसल भंडारेस के समीब दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस हाइवे पर जुगाड और एक कार के बीच भैंकर भीडनतो गई वहीं इस हाथ से में एक युवक गंबी रूप से कहलो गया जिसे दौसा जिलास्पताल में भरती करवाया गया है उद्गाटन होने की 24 गंटों के बीतर ही दुरगटना होने से अब हाईवे पर सुरक्षा को लेकर कहीं तरह के सवाल उठने लगे हैं वहीं दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे की खूबियों की बात करें तो यह तीन एनिमल अंडर पास वाला एशिया का पहला एक्सप्रेस वे हैं साथ इस एक्सप्रेस वे पर प्रदूशन कम करने के लिए 10 लाग से अधिक पौदे लगाए जा रहे हैं आपको बता दी कि दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे से राजस्तान के साथ जिले कनेक्ट हो रहे हैं इनमें अलवर, भरतपूर, दौसा, सवाय माधुपूर, टौंक, बुंदी और कोटा शामिल है वह ये एक्सप्रेस वे दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर को और भी ज्यादा ताकतवर बनाने का काम करेगा इसके साथ ही यहां माल गाडियों के लिए जो रास्ता बनाया गया है उसका 550 किलो मिटर से अधिक भाग राजस्तान में है इससे राजस्तान सीदे तोर पर गुजरात और महराष्ट के बंदरगा से चुड़ेगा जिससे राजस्तान में उद्योग लगाना और भी स्यादा आसान हो जाएगा यूरो रिपोर्ट पंजाब के इसरी राजस्तान